Welcome back to my channel. दोस्तों, सफ़ेद बालों के लिए मैंने काफी सारी वीडियोस बनाई हैं। गर्मियों के लिए हेयर पैक बनाया है, सर्दियों के लिए हेयर ऑयल बनाया है, बट मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि कुछ नए इंग्रेडिएंट के साथ मैं काम करूं। तो चलिए ज्यादा बातें नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो। पसंद आए वीडियो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर करिएगा ज्यादा से ज्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
आपको लेना है हमेशा की तरह एक लोहे की कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे आंवला, सूखा हुआ आंवला, ड्राई आंवला जो हमें मिलता है इस तरह से। यहाँ पे हम आंवले का पाउडर यूज़ नहीं कर रहे हैं, आंवला यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि आंवला इस तरह से प्योर आंवला हमें मिलेगा, पाउडर में कुछ भी मिला हो सकता है। तो इस तरह से आपको 20 से 25 ग्राम ले लेना है आंवला को। 3 बड़े चम्मच मैंने आंवला लिया है। इसके बाद हम इसे रोस्ट करेंगे, यानी कि हल्का ब्लैक होने तक हम इसे रोस्ट करेंगे। पूरा हमें काला नहीं करना है दोस्तों, जब तक कि ये थोड़ा सा रोस्ट नहीं हो जाए तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम ऑन करते हैं और आंवलों को भुनते हैं चलाते हुए। आप यहाँ पे आंवले का पाउडर भी ले सकते हैं, मैंने इसलिए नहीं लिया है क्योंकि इसके अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। ये बिल्कुल प्योर आंवला है, इसमें कोई मिलावट नहीं है। पाउडर में आपको पता नहीं होता कि क्या मिला है, प्योर है कि नहीं है। इसे हम दोस्तों चलाते हुए भुनेंगे, लो फ्लेम पे हमें भुनना है जब तक इसका कलर ब्लैक नहीं हो जाए। और बहुत ज़्यादा हमें ब्लैक नहीं करना है, बिल्कुल जलाना नहीं है जैसा कि मैंने बताया। इवनली इसे कुक कर लीजिए, अच्छे से इसे रोस्ट कर लीजिए। चलाते रहिएगा नहीं तो ये लगने लगेगा। और आप लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे, क्योंकि आंवला रिएक्ट करता है लोहे से। लोहे का बर्तन नहीं है तब आप कोई वेसल ले सकते हैं, बट लोहे में बनाएंगे तो बेस्ट रहेगा। देखिए आंवला हमारा यहाँ पे रोस्ट हो चुका है, बिल्कुल काला, बिल्कुल ब्लैक मैंने नहीं किया है, इसे जलाया नहीं है, सिर्फ रोस्ट किया है। और इससे ज़्यादा आपको रोस्ट नहीं करना है। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे क्योंकि कढ़ाई हमारी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गर्म है। और इसके बाद डालेंगे अपना सेकंड इंग्रेडिएंट। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिएगा दोस्तों, दोबारा से बता रही हूँ। और इसके बाद हम डालेंगे कलौंजी, यानी कि नाइजीरिया सीड्स, यानी कि ब्लैक सीड्स। इस तरह की दिखती है कलौंजी। 2 बड़े चम्मच आपको लेना है कलौंजी। मैंने इसे अपने पास की पंसारी शॉप से लिया था, आप भी वैसे ही ले सकते हैं और या फिर ऑनलाइन ले सकते हैं। इस तरह के ट्रांसपेरेंट पैकेट में ये आता है, किसी भी शॉप में, किसी भी ग्रोसरी शॉप में आराम से आपको मिल जाएगा। इसे कुछ सेकंड्स के लिए हमें कढ़ाई में चलाना है क्योंकि कढ़ाई ऑलरेडी गर्म है, तो ये भी थोड़ा सा भुन जाएगा, रोस्ट हो जाएगा। अगर आप गैस ऑन करके करेंगे तो ये जल जाएगा। अब हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। पहले 1 ग्लास पानी ऐड करेंगे और उसके बाद हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। अच्छे से पूरा आंवला और कलौंजी इसमें डूब जाना चाहिए। ज़्यादा पानी रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद थोड़ा सा पानी हम और ऐड कर देते हैं।
पानी ऐड करने के बाद हमें इसे रात भर के लिए ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है ढककर, ताकि सुबह तक आंवला अच्छी तरीके से फूल जाए, सॉफ्ट हो जाए और इसे हम ग्राइंड कर सकें। अब चलिए सुबह देखते हैं कि किस तरह से हमारा ये आंवला बन के तैयार हुआ है। मॉर्निंग में कुछ ये कलर आता है, बढ़िया सा ब्लैक कलर आपका आ जाएगा। आंवला अच्छी तरीके से फूल चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हमें अब ग्राइंड करना है। अब हमें लेना है एक ग्राइंडिंग जार, उसमें हमें सिर्फ आंवला को और कलौंजी को डालना है। स्पून की हेल्प से आप डाल सकते हैं, कलौंजी भी आराम से आ जाएगी आंवला के साथ। इसका हमें एक बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है, जितना फाइन आप बना सकते हैं उतना फाइन बनाइएगा। साथ में मैं थोड़ा सा ये पानी भी डाल रही हूँ ताकि अच्छी तरीके से ये ग्राइंड हो जाए, बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। देखिए, क्योंकि कलौंजी ऐसे स्पून से नहीं निकलेगी तो आपको छानना ही पड़ेगा। तो ये जाएगा हमारा ग्राइंडिंग जार में ताकि ये ग्राइंड हो जाए आंवला के साथ ऐसे, और इसे हम ग्राइंड करेंगे। अब हम यहाँ पे अपना पेस्ट जो हमारा बनके तैयार हुआ है उसे सेम कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए थिक सा पेस्ट बनके तैयार है। हमेशा की तरह आप इसमें दही मिला सकते हैं, एलोवेरा जेल मिला सकते हैं या फिर एग मिला सकते हैं। मैं मिला रही हूँ एलोवेरा जेल ताकि एलोवेरा की गुडनेस भी मिल जाए और ये पेस्ट थोड़ा सा स्मूथ भी हो जाए। बहुत ज़्यादा सा ये पेस्ट बनता है तो ध्यान रखिएगा क्वांटिटी। मेरा पेस्ट भी देखिए ज़्यादा सा बना है। अगर आपके बाल लंबे हैं तो तो ठीक है, बट अगर छोटे हैं तो आप एक चम्मच ही कलौंजी लें। इस हेयर पैक को अपने जड़ों में अच्छे तरीके से लगाएं। पूरे बालों में आपको लगाना है, पूरे स्कैल्प में लगाना है, पर जहां से आपके बालों की सफ़ेदी हो रही है, जड़ों से हो रही है, वहां पे अच्छी तरीके से लगाएं। अच्छा मोटा लेयर लगाएं। चाहे तो ब्रश से लगाएं या फिर फिंगर टिप से भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये हेयर पैक थोड़ा सा मोटा रहता है, और या फिर ऐसे ब्रश से लगा सकते हैं। दोस्तों कलौंजी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। हम कलौंजी का ऑयल यूज़ करते हैं ग्रे हेयर के लिए, सफ़ेद बालों के लिए, क्योंकि कलौंजी हमारे बालों की जो खोई हुई मेलेनिन होती है, जो पिगमेंट्स हमारे खो जाते हैं, उसे वापस से रीस्टोर करने में हेल्प करती है, बालों को ब्लैक करने में हेल्प करती है। मुझे ये पहली बार में ही बहुत अच्छा रिजल्ट दिया था, बट अगर आप हेयर डाई यूज़ करते हैं तो हो सकता है थोड़ा ज़्यादा टाइम लगे। इसे रेगुलरली यूज़ करिए। हेयर पैक लगाने के बाद शावर कैप पहनिए, उसके बाद 2 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। ऑयलिंग करिए और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करिएगा। सेम डे आपको शैम्पू नहीं करना है। उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते हैं तो आकर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.